यहाँ से बैठ बैठ के आना पड़ता है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं ऊपर इस तरह की चट्टानें हैं और संकरा नीचे झुक के जाना पड़ता है। ये इस प्राचीन गुफा का रास्ता अगर मैं आपको बताऊं, नीचे काफ़ी ज़्यादा स्लिप है। ये हम गुफा तक बिल्कुल आ पहुँचे हैं, जहाँ पर भगवान भोलेनाथ के जो दिव्य दर्शन हैं। जम्मू से लगभग 100 किलोमीटर दूर हूँ मैं, रनसू के पास Shivkhori के निकट एक नई गुफा निकली है, ऐसे सबने सुना था। तो हमने सोचा चलिए आज वो जगह एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं कि किस तरह की गुफा निकली हुई है और उसके लिए हम यहाँ पहुँचे हैं। आपको मैं बताऊँ कि ये रास्ता है, ये जितने भी झंडे लगाए गए हैं, ये रास्ता है बिल्कुल ठीक उस पहाड़ के ऊपर जाकर गुफा निकली हुई है। अगर आप दूर से देखेंगे झंडे भी दिख रहे हैं। काफ़ी कठिन रास्ता है और सबसे बड़ी बात कि अभी यहाँ पर ज़्यादा लोग गए नहीं हैं। अगर हम अनुमान की बात लगाएं तो पिछले कुछ ही समय से लोगों को इस गुफा के बारे में पता लगा है और ये बताया जा रहा है कि इसमें भगवान शिव के साथ भगवान विष्णु और उसके साथ ही माता के कई स्वरूप, गौ माता के स्वरूप, ये सब उस गुफा के अंदर हैं और ख़ास तौर पर इस पर्वत को नंदी पर्वत भी कहा जाता है। तो पूरी यात्रा करते हैं और आपको भी State Times के माध्यम से इस नई मिली गुफा के दर्शन करवाते हैं।
जय भोलेनाथ, बम बम बोले, हर हर महादेव, हर हर महादेव, जय शिव शंभू।
पहाड़ की कठिन चढ़ाई बहुत ज़्यादा है क्योंकि जगह नहीं है, लोग यहाँ पर आए नहीं हैं। हालांकि नीचे कुछ घर हैं, गांव में से गुजरना पड़ता है, लेकिन अगर आप बिल्कुल नीचे जहाँ से ये शुरू होती है सड़क जो कि Shivkhori की जाती है और जहाँ से इस नई गुफा को रास्ता जाता है, अगर वहाँ से आप ऊपर की ओर देखेंगे तो आपको बहुत ऐसे लगेगा कि बहुत चढ़ाई चढ़नी है। हालांकि जब आगे आगे आप धीरे धीरे करके बढ़ते हैं तो लगता है पता कि वाकई ही बहुत ज़्यादा कठिन चढ़ाई है। और अभी मैं पिछले आधे घंटे से पैदल चल ही रहा हूँ और यहाँ चलते चलते सांस फूलना शुरू हो गई है। कुछ लोग हैं जो कि ऊपर से नीचे आ रहे हैं। आप मुझे बताएं कहाँ से आए हैं आप?
जी हम दिल्ली से आए हैं।
दिल्ली से आए हैं।
हाँ जी।
पहले कहाँ जाने के लिए सोचा था, Shivkhori में?
पहले हम आए थे वैष्णो देवी माता के, फिर हम Shivkhori आए हैं, फिर हम वहाँ से पैदल आ रहे थे तो हमको लोकल ने बताया कि यहाँ पे एक नई खोज हुई है।
अच्छा। अच्छा, तो आप लोग जब गए थे कितना ऊपर कठिन है, क्योंकि हम यहाँ तक तो पहुँचे हैं, सांस फूल गई है।
हाँ जी। ये सारा भी प्राकृतिक है जी।
कितना कितना ऊपर और जाना है?
अभी बीस मिनट का और रास्ता है जी आपका।
और जब आप अंदर गए तो किस तरह के दर्शन हुए?
जी सारी थकान उतर गई यहाँ की, जितनी भी चढ़ाई करी, बहुत अच्छे दर्शन हुए बाबा के।
मतलब इस चीज़ की खुशी हो रही है कि एक बिल्कुल प्राकृतिक नई गुफा निकली है और सबसे पहले आप लोग उसमें दर्शन करने वालों में से बने।
हाँ जी, बहुत बहुत खुशी है। हाँ जी, बहुत बहुत खुशी हुई है जी।
बहुत खुशी हुई है।
हाँ जी, बहुत खुशी हुई है।
डंडे पकड़े हैं और ज-, उनके युवा भी हैं, अ, इनके साथ उम्र दराज लोग भी हैं। मुझे बताइए, आपको सांस फूलने में ज़्यादा दिक्कत परेशानी तो नहीं हुई थी?
देखो जी, थोड़ी बहुत तो होती है बाकी, पर जब हमें भी ये पता लगा कि एक प्राकृतिक गुफा निकली है भगवान शिव की, तो हमने अपना दर्शन करने की अभिलाषा रखी और दर्शन करके आए।
हम्म, हम्म, हम्म। मन में खुशी हो रही है?
बहुत खुशी हो रही है।
रास्ते में चलते कुछ स्थानीय लोग भी मिले हैं जो कि इस जगह से पूरी तरह से प्रचलित थे। हालांकि गुफा से पहले यहाँ पर एक भगवान शिव का जो मंदिर था, लोग वहाँ जाते थे, गुफा के लिए पता नहीं था। स्थानीय लोग हमें नीचे उतरते मिले हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शशि बाला है।
शशि बाला जी, आप जो मंदिर के बारे में पहले बता रहे थे, उस मंदिर में पहले भी जाते थे ऊपर महादेव के?
हाँ, काफ़ी लोग जाते थे वहाँ।
तो अब ये जो नई गुफा मिली है, इसके बारे में कब पता चला?
ये भी गुफा बहुत पुरानी है, लेकिन जहाँ लोगों को पता नहीं था, जहाँ घास लकड़ियाँ वगैरह लोग गांव के लेने आते थे, लेकिन लोगों को पता नहीं था।
गुफा की बात करें, आप लोगों ने दर्शन किए होंगे, क्या कुछ अंदर दिखता है? अंदर गुफा में क्या कुछ मिलता है?
जहाँ छोटे छोटे चिन्ह हैं देवी देवताओं के, जैसे विष्णु भगवान जी हैं, नाग देवता जी हैं, गौ माता है, गौ माता के थन हैं, गंगा जी हैं, तो ऐसे छोटे छोटे चिन्ह हैं।
और गुफा कितनी लंबी है लगभग, अगर हम बात करें लंबाई से?
लंबाई कोई 1 किलोमीटर तक की होगी।
अच्छा, अगर हम बात करें जैसे हम Shivkhori की गुफा देखते हैं, वैसा ही कुछ अंदर के दृश्य है वहाँ?
हाँ, वही सेम एक जैसे ही दृश्य है।
तो आप आते जाते रहते हैं या कभी कभी खास तौर पे गए?
कभी कभी आते हैं।
कभी कभी।
कभी कभी आते हैं।
तो स्थानीय लोग हैं यहाँ पर, इन्होंने तो हमें बताया कि किस तरह से अंदर के दर्शन हैं। हम भी चल के देखना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरह से हम ऊपर की ओर जा रहे हैं उत्सुकता बढ़ती भी जा रही है और जो भी लोग रास्ते में आ रहे हैं ज़रूर उनसे पूछ रहे हैं कि क्या कुछ आप किस तरह का आपको है आभास हो रहा है। तो कठिन रास्ते को पार करके आखिरकार उस गुफा के मुख्य द्वार तक आ पहुँचे हैं, लेकिन गुफा के अंदर जाने के लिए अभी भी बहुत ज़्यादा चढ़ाई है। और यहाँ पर आपको मैं बताऊँ कि इस तरह से ये रस्सी लगाई गई है चढ़ने के लिए ऊपर, क्योंकि अंदर गुफा जो है हम आपको आगे दिखाएंगे किस तरह से है, और लाइट नहीं है अंदर गुफा में, लेकिन साफ तौर पर इस तरह से पकड़ के बहुत दिव्य ये गुफा है। और मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहूँगा कि आप अब हम यहाँ से आगे की ओर का दिखाएंगे रास्ता और कितना कठिन है ये पूरी आप देख सकते हैं गुफा। बिल्कुल यहाँ से इस तरह से ये गुफा है और संकरा नीचे झुक के जाना पड़ता है। ये इस प्राचीन गुफा का रास्ता है। अगर मैं आपको बताऊं, नीचे काफ़ी ज़्यादा स्लिप है और लाइट बिल्कुल भी नहीं है, अंधेरा है, अंधेरा है। लेकिन ये हम गुफा तक बिल्कुल आ पहुँचे हैं, जहाँ पर भगवान भोलेनाथ के जो दिव्य दर्शन हैं। तो ये रास्ता है गुफा के अंदर आने का। यहाँ से बैठ बैठ के आना पड़ता है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं ऊपर इस तरह की चट्टानें हैं और अंदर, हालांकि यहाँ पर ये गुफा थोड़ी खुली हो जाती है और जब यहाँ से चढ़ाई चढ़ते हैं, बिल्कुल ठीक अगर इस जगह मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर वो तमाम दिव्य दर्शन हैं, चाहे वो गायों के थन के हों, गौ माता के हों, शिव जी के हों। और यहाँ पर जो पंडित जी हैं, मैं उनसे बात करना चाहूँगा क्योंकि यही हमें ज़्यादा बेहतरी, बेहतर तरीके से बता सकते हैं। पंडित जी, क्या नाम है आपका?
मेरा शमशेर सिंह जी है।
शमशेर सिंह जी, मुझे बताइए क्या कुछ, क्या क्या दर्शन है आप हमें, हम तमाम लोगों के लिए बताइए जो यहाँ पर पहली बार पहुँचे हैं, यहाँ पर क्या कुछ दर्शन हो रहे हैं?
हमें तो इतना समय से आए हुए हैं, अभी समझा अट्ठाईस दिन हुए हैं आज, लेकिन हमें जितना मालूम है हम बता सकते हैं, लेकिन इधर कोई शास्त्री नहीं आया है, कोई अभी किसी ने बताया भी नहीं है।
जी। तो आप, आप लोग, आप लोगों को क्या क्या दिखता है यहाँ पर?
लेकिन लेकिन हमें तो पहले जे स्थान बैठक बोलते हैं, जे वाला है स्थान है, इसमें प्रहलाद ऋषि जी बैठकर वो पूजा पाठ करते थे।
हाँ हाँ, मतलब ये, ये जो स्थान है यहाँ पर प्रहलाद ऋषि जी के बारे में बताया जाता है कि यहाँ पर बैठ के वो तप करते थे। और आप देख सकते हैं पूरा ये पूरा आसन इसी तरह से बना हुआ है, पत्थर का है ये, और यहाँ पर बिल्कुल सपाट है, यहाँ पर बैठने की जगह है। और, और क्या है यहाँ पर, थोड़ा सा अगर आप बता सकें तो।
ऊपर हमें तो मालूम हुआ है, लेकिन इधर ग्यारह मुखी शेषनाग है, शेषनाग के ऊपर है जो विष्णु भगवान जी हैं, लक्ष्मी माता जी हैं।
हाँ,
अभी आगे उसी तरफ से वो पांच पांडु भी आगे हैं।
अच्छा। और ये जो आगे गुफा दिख रही है छोटी, ये कहाँ जाती है?
हाँ, अभी तो इतनी है, लेकिन आगे है, लेकिन छोटी छोटी है, बंदा अगर अंदर आ जा नहीं सकता है।
जा नहीं सकता है।
नहीं नहीं।
तो मैं आपको बताऊं, जो गुफा है उसके ख़ास तौर पे अगर आप Shivkhori गए होंगे तो कुछ इसी तरह के दर्शन यहाँ पर दिखते हैं। यहाँ पर ये शेषनाग आप देखिए किस तरह से ये शेषनाग की जो पूरी है आकृति वो बनी हुई है। और ऊपर से, ऊपर से देखेंगे अगर आप तो एक शिव, एक भगवान विष्णु के स्वरूप भी है, ये शिवलिंग ऊपर दिख रहा है एक किस्म से बना हुआ वो है। और अलग-अलग ये गणेश जी के जो गणेश जी हैं उसका उनका आकार है। और गाय माता है, गाय माता के थन है। लेकिन अगर आप अंदर की ओर पूरी गुफा की नज़र घुमाएंगे तो यहाँ पर अलग-अलग किस्म की ये, ये दृश्य हैं। ये देखिए, ये चट्टान है, हालांकि इस तरह से लगता है कि शायद ये किसी लक-, लकड़ी का कोई पोर्शन है, ये लकड़ी नहीं है, ये चट्टानें हैं। और जो भी आप अपने मन से यहाँ बनाना चाहें दृश्य देवी देवताओं के, वो बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा देवी देवता जो हैं यहाँ पर हैं। और गाय के थन की जो मैं बात कर रहा था वो यहाँ पर ऊपर हैं। और साफ तौर पर ये ऊपर की अगर आप द-, तरफ देखें, यहाँ पर पीछे ये देख सकते हैं, यहाँ पर ये देख सकते हैं आप। तो बहुत प्राचीन ये गुफा है, लोगों को ज़्यादा पता नहीं है। लेकिन यहाँ के बारे में जब, जब यहाँ के बारे में, और ये शेर का पंजा है, ये देख सकते हैं आप, ऐसे लगता है शेर का पंजा यहाँ पर। तो जितने मैंने जैसे कहा कि जितने आप देव, देवी देवताओं के आकार हैं वो यहाँ पे बना सकते हैं। और अगर मैं आपको बताऊं, ये चंडी माता के दर्शन है जो दिख रहे हैं अभी कैमरे पे आपको यहाँ पर। और स्थानीय लोग जो यहाँ के हैं, ये जो गुफा है ये डिस्ट्रिक्ट राजौरी में आती है, लेकिन जब इसकी शुरुआत होती है तो ये रियासी ज़िले से शुरू होती है। बहुत कहें कि उद्गम चढ़ाई है, बहुत ज़्यादा टफ रास्ता है। अभी इस गुफा के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, लेकिन जो भी लोग यहाँ पहुँचते हैं उनके, उनको साफ़ तौर पे बहुत सारे दिव्य दर्शन देखने को मिलते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम Shivkhori की बात करें, वहाँ पे बड़े-बड़े शिवलिंग बने हुए हैं, लेकिन यहाँ पर ये इस तरह का स्थान है, भगवान विष्णु, चंडी माता, वैष्णो देवी, गणेश जी, लक्ष्मी जी, विष्णु भगवान, सबके यहाँ पर आपको जो दर्शन है आकृतियों के तौर पर वो हो सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पहाड़ों के बीच में ये पूरी जगह है और लोग जो है बहुत उत्सुकता से यहाँ पर पहुँच रहे हैं।
माता कालका है, ऊपर छत्तर है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम स्वर्ण सिंह।
स्वर्ण सिंह जी, मुझे बताइए ये जगह कौन सी है, क्या कहते हैं इसे?
इस, इस पर्वत को का नाम है नंदीगण पर्वत महादेव।
अच्छा।
गुफा।
हाँ।
भृगुबा।
कब ये गुफा के बारे में पता चला था और आप लोग यहाँ से कब से सेवा कर रहे हैं?
इसका हमने, मुझे इसका इकतीस जनवरी को देखने का, दे, देखी थी, लेकिन आधे तक मैं गया, आधे तक मैं अकेला गया था।
हम्म। हम्म।
दूसरे दिन मैंने तीन लड़के साथ लाए फर्स्ट फरवरी को, तो फिर अंदर तक हमने ये चेक किया, तो जो भी पराकृतियाँ हैं जहाँ पाई गई हैं वो सामने हैं।
हम्म। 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 अच्छा, अगर हम बात करें Shivkhori गुफा भी कहीं कभी ना कभी इस तरह की थी, लेकिन ये ऊंचाई में ज़्यादा है, कठिन भी है, तो आ, मतलब प्रशासन की तरफ से कोई यहाँ पर आया जब गुफा के बारे में पता चला तो?
प्रशासन की तरफ से नायब तहसीलदार सुंदरबनी आए थे और एस एच ओ साहब त्रियाठ देखने आए थे।
हम्म। वो देखने आए थे। अच्छा।
लेकिन जहाँ पे आकर उन्होंने मेरा कुछ यही बयानबाजी ली थी कि कैसे मिली, कहाँ थी, कैसे आए आप, क्या, क्या हुआ, वो ले गए थे मेरे से।
अच्छा। हाँ। हाँ। चलिए, अगर अगर हम बात करें गुफा के तौर पर, ये धार्मिक जगह का नया जगह के बारे में पता चला है, तो जैसे Shivkhori आज के समय में बहुत बड़ी एक जगह बन गई, एक स्थान बन गया है, तो उम्मीद है कि आने वाले समय में यहाँ पर भी लोग आएंगे, बहुत ज़्यादा लोग आएंगे और आपके गांव की भी तरक्की होगी।
बिल्कुल।
हम्म।
हाँ, ये तो हम चाहते हैं कि जहाँ जैसे Shivkhori में चल रहा है तो ऐसा ही यहाँ भी होना चाहिए, प्रशासन की तरफ से भी होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी जहाँ पे ये गुफा जो है इस वक्त जहाँ पाई गई है, ये डिस्ट्रिक्ट रियासी की पहाड़ी में है, डिस्ट्रिक्ट रियासी के जंगल में है।
हम्म। हम्म। रियासी के जंगल।
बेस कैंप जो है वो डिस्ट्रिक्ट रजौरी में पड़ता है, जहाँ नीचे लास्ट में यहाँ से दो तीन किलोमीटर नीचे जो गांव पड़ता है बमलिया कंठा, वो बेस कैंप है जहाँ के यात्रा ड्राप होती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसकी बैक साइड में जो एरिया है वो संगड़ का पड़ता है, मोड़ा गाला पड़ता है, वो जहाँ से तकरीबन दो ढाई किलोमीटर है।
हम्म। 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 हम्म।
और इससे इसके ये अपने अपने ये शमाल की तरफ भरग पड़ता है, जनूब की तरफ रणसू पड़ता है।
हम्म। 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 तो अभी तक कितने लोग यहाँ पर आ चुके हैं जब इसके गुफा के बारे में पता चला है?
छः सात हज़ार आदमी निकल चुके हैं, आ चुके हैं इस समझो पच्चीस छब्बीस दिन में।
छः सात हज़ार आदमी आ चुके
आज हमने इसको प्रोग्रेस करना शुरू किया है दस तारीख से।
पच्चीस छब्बीस दिन में। हम्म। अच्छा।
नंदीगण पर्वत पर जो दिव्य गुफा मिली है, हमने आपको उसके दर्शन करवाए। बहुत कठिन रास्ता है और अभी बहुत ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं है। हालांकि अभी तक इस गुफा में लगभग 5 से 6 हज़ार लोग आ चुके हैं, लेकिन जिस तरह का रास्ता है, मैं कुछ आपको जानकारी देना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ पर आते हैं तो अपने साथ पानी लेके आएँ, क्योंकि उसकी व्यवस्था यहाँ पर बिल्कुल रास्ते में नहीं है, बहुत कठिन चढ़ाई है। दूसरा, जिनको हृदय की प्रॉब्लम है वो ना आए, जिनको बीपी की प्रॉब्लम है वो यहाँ पर ना आए, क्योंकि अभी रास्ता बहुत ज़्यादा यहाँ पर बना नहीं है और बहुत उबड़ खाबड़ है। और खाने का सामान अगर हो सके लिमिटेड, जितना आप कैरी कर सके वो लेके आएँ। लेकिन जब आप यहाँ पर आएंगे तो आपको बहुत अच्छे और कहें कि दुर्गम दर्शन होंगे। साफ तौर पे वो लोग जो कि ट्रैकिंग भी पसंद करते हैं और अध्यात्म से भी जुड़े हुए हैं, उनके लिए नंदी पर्वत पर ये गुफा जो है ये बहुत कहें कि आकर्षक साबित होगी।